Corona वायरस एक ऐसा वायरस जिसने पूरे विश्व में महामारी का रूप ले लिया। डब्ल्यू एच ओ ने इसको महामारी घोषित कर दिया है। पहले लोग समझते थे कि एड्स से बड़ी कोई बीमारी नहीं है, ए I D S, लेकिन सबसे बड़ी बीमारी और सबसे फास्ट ट्रांसफ़र होने वाली बीमारी बन चुकी है corona वायरस। बहुत खतरनाक बीमारी है। आप लोग क्या ऐसे सेफ्टी मेजर्स यूज़ कर सकते हैं कि आप इस बीमारी से बच सकें, किस किस को ये वायरस हो सकता है, बात करेंगे इन सब चीज़ों के बारे में इस वीडियो में। तो फ्रेंड्स शुरू करते हैं आज की वीडियो। सबसे पहले बात करते हैं corona वायरस कौन सा वायरस है। फ्रेंड्स, corona वायरस एक लार्ज फैमिली वायरस है। It means कि एक ऐसा वायरस है जो जब भी किसी पे ट्रांसफ़र करेगा, जब भी किसी के ऊपर ये वायरस जाएगा तो ये अपनी जो चेन है ये बड़ी कर लेता है। It means कि पूरी बॉडी में, पूरी रेस्पिरेटरी सिस्टम में ये ट्रांसफ़र हो जाता है, पूरी चेन बना लेता है, तो इसको ख़त्म करना बहुत मुश्किल हो जाता है। इसको जूनोटिक भी कहा जाता है। जूनोटिक का मतलब होता है जो ऐसी बीमारी, ऐसा वायरस जो जानवरों से इंसानों में आता है। तो सबसे पहले, जैसा कि आप सब लोग जानते हैं, ये वायरस चाइना से चला। चाइना से चल के ये पूरे विश्व में महामारी का रूप लिया। लेकिन भारत ने इसको कंट्रोल करने के लिए, इंडिया ने इसको कंट्रोल करने के लिए बहुत सारे सेफ्टी मेजर्स शुरुआती दौर में ही हमारे सामने दिए और हमें इससे बचने के लिए बहुत सारे टीवी पे, यूट्यूब पे कई चीज़ें हमें देखने को मिली। तो ये बहुत अच्छा हमें एक प्रिवेंशन हमें हमारे लिए जो सरकार ने लिया है, ये बहुत अच्छा प्रिवेंशन है। लेकिन कई लोगों को इससे प्रॉब्लम भी हुई है। वो सोचते हैं कि हमारा कारोबार या जो भी वो काम कर रहे हैं, जो भी वो बिज़नेस कर रहे हैं, हम लोगों को एक बात समझनी है, अगर हमारी जान है तभी जहान है। तो अपनी सुरक्षा करने जब तक हम नहीं करेंगे तब तक हम दूसरे की सुरक्षा के बारे में नहीं सोच सकते। और अगर दूसरे से आपको बचना है तो अपनी सुरक्षा आप तभी कर सकते हैं जब आप अपने आप को सेव कर सकते हैं। तो आज हम बात करेंगे वो पांच मेजर्स, पांच ऐसे सेफ्टी मेजर्स जो आपको corona वायरस ना होने से बचा सकता है। पहला मेजर तो यही है कि आपको अपने जो ये हाथ है वो साफ़ रखने हैं। अब वो साफ़ किससे रखने हैं? आपको वो साफ़ रखने हैं इस सैनिटाइज़र से। इस तरह का ये मैं ये रिकमेंड नहीं करूँगा कि आप ये वाला सैनिटाइज़र लें, कोई भी सैनिटाइज़र आप ले सकते हैं। सैनिटाइज़र को यूज़ करने का तरीका, जब भी आप कहीं पे टच करते हैं तो आपने जस्ट टू थ्री ड्रॉपलेट्स इस सैनिटाइज़र की लेनी है और इसको आपने इजीली अपने हैंड्स पे ऐसे रब कर देना है। रब करने से जो भी आपके हैंड्स पे बैक्टीरिया होगा वो डिस्ट्रॉय हो जाएगा, ख़त्म हो जाएगा और आपके हाथ बिल्कुल साफ़ हो जाएंगे। लेकिन आपने एक बात का ध्यान रखना है, आप जब भी खाना खाने जाएं, जब भी आप खाना वगैरह खाने जाएं, तब आपने अपने हाथ आपने सैनिटाइज़र से हाथ साफ़ करके खाना नहीं खाना, आपने हैंड वॉश करने हैं प्रॉपरली, साबुन से या लिक्विड सोप से आपने अपने हैंड वॉश करने हैं, उसके बाद ही आपने खाना खाना है। क्योंकि मुंह से अंदर कोई भी चीज़ जब आपके हाथ वहाँ टच होंगे और वो आपकी रेस्पिरेटरी से होती हुई अंदर जाएगी, वहाँ आपकी जो क्लीनलीनेस है वो पूरी होनी चाहिए। तो ये एक पहला सेफ्टी मेज़र था, आपके हाथ जो हैं वो साफ़ होने चाहिए। दूसरा सेफ्टी मेज़र, दूसरा सेफ्टी मेज़र ये है कि आप पब्लिक प्लेसेस पे जाना अवॉइड करें कुछ दिनों के लिए। पब्लिक प्लेसेस से मेरा मतलब है जहाँ पे बहुत सारी भीड़ रहती है, मार्केट्स में, जैसे कि दिल्ली की बात करूँ तो सदर बाज़ार या चांदनी चौक, इतने भरे भरे एरिए हैं, कैनॉट प्लेस का एरिया है, तो यहाँ पे आपको अभी फ़िलहाल नहीं जाना है, क्योंकि आपको नहीं पता कि किसी किसको वायरस है या नहीं है। लेकिन ये वायरस जबकि रेस्पिरेटरी से जुड़ा हुआ है, एयर से जुड़ा हुआ है, तो जब भी वो इंसान खांस रहा है या फिर कुछ भी कर रहा है तो वो वायरस एयर में स्प्रेड हो रहा है और कैसे ना कैसे हम उस एयर को इनहेल करके उस प्लेस पे जाके वो वायरस अपने अंदर ले लेंगे। इसलिए दूसरा आपको जो सेफ्टी मेज़र रखना है, पब्लिक प्लेस पे बहुत कम जाना है। अगर आप कोई शॉप में, आपकी कोई शॉप है तो शॉप पे आप जा सकते हैं, वहीं पे रहिए, आप वहाँ से कहीं जाइए मत। और आप दूसरे, अगर आप घर पर हैं, अगर आप घर पे काम करना कंफर्टेबल करते हैं तो घर पे आप भी, घर पे रह के भी काम कर सकते हैं। ये कुछ अभी वन वीक के लिए आपको कुछ ये प्रिकॉशंस लेने हैं कोरोना वायरस से बचने के लिए। फ्रेंड्स, तीसरा सेफ्टी मेज़र, तीसरा सेफ्टी मेज़र बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, बहुत ही ज़रूरी है आप लोगों के लिए। अगर आप मास्क, अब बात करता हूँ मैं मास्क की, आपने देखा होगा कि मास्क बहुत ज़्यादा बिक रहे हैं मार्केट में। मास्क मास्क मास्क, जहाँ देखो मास्क की डिमांड है। कोई सौ रुपये का बेच रहा है, कोई साढ़े तीन सौ रुपये का बेच रहा है। अब मेरी बात सुनिए, मास्क किसको पहनना ज़रूरी है? मास्क जो है, अगर आप हॉस्पिटल्स में जा रहे हैं, अगर आप सीवियरली पब्लिक प्लेस में जा रहे हैं जहाँ पे बहुत सारे लोग हैं, तब मास्क डालिए। अगर जैसे कि कई ऐसे पब्लिक प्लेसेस होते हैं जहाँ पे लोग ऐसे जुड़ जुड़ के चलते हैं, बहुत क्लोज क्लोज कॉन्टैक्ट रहता है, तब मास्क डालिए। अगर आप एक शॉप ओनर हैं, आप शॉप में अपने कस्टमर से डील करते हैं, तब मास्क डालिए।
अगर आप रेगुलरली आपके क्लाइंट से डीलिंग है और आपकी डीलिंग बहुत क्लोज है तो मास्क डालिए, अन्यथा मास्क डालने का कोई पर्पज़ नहीं है। अगर आप घर पे बैठे हैं तो आप घर पे मास्क डाल के मत बैठिए। पब्लिक प्लेस पे भी तभी मास्क डालिए जो मैसिव गैदरिंग हो। मैसिव गैदरिंग मीन्स कि लोग ऐसे ऐसे जा रहे हों और खांस रहे हों, तभी मास्क डालने का फ़ायदा है। तो तीसरा सेफ्टी मेजर, आपको मास्क लेके ज़रूर रखना है, लेकिन डालना तभी है जब आपको इस तरह की प्रॉब्लम आए। चौथा सेफ्टी मेजर ये है कि आपको जब भी खांसी आती है, अब देखिए कि हमें दिक्कत है, हमसे ये दिक्कत दूसरे को ना हो एटलीस्ट, तो हमें जब भी खांसी या फिर छींक आती है तो हमें ऐसे <coughs> छींकने की बजाय हमें अपनी एल्बो यूज़ करनी है। तो use your elbow while sneezing और <coughs> कफ। आपको अगर खांसी आ रही है या आपको छींक आ रही है तो आपको अपनी एल्बो यूज़ करनी है दिस साइड, क्योंकि ये कपड़े हैं, ये कपड़े धुल जाएंगे। आप अगर हाथ पात अगर आप खांस देंगे, हाथ लगाएंगे उसको या ओपनली खांसेंगे तो वो दूसरे में स्प्रेड हो सकती है, जबकि ये एयर की एयर का वायरस है ये, इसीलिए आपको घर बैठने के लिए बोला जा रहा है, चीज़ों आपको सेफ्टी प्रिकॉशंस लेने के लिए बोला जा रहा है। पांचवी जो सबसे इम्पॉर्टेंट, अ, मैं आपको बताना चाहूँगा सेफ्टी मेजर्स, वो ये है कि आप अपने फेस को अपने हैंड से टच बिल्कुल मत कीजिए। कईयों की आदत होती है कि ये नेल बाइटिंग करना, फेस को टच करना, बार-बार टच करना, तो ये चीज़ें मत कीजिए, ये आपके लिए एक प्रॉब्लम क्रिएट कर सकती हैं। आपके हाथ से कोई भी ऐसा वायरस आपके फेस पे जा सकता है जो इन्फेक्शन बन सकता है। तो प्लीज़ मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट है कि आप अपने फेस को बिल्कुल भी टच मत कीजिए। तो यही थे कुछ पांच सेफ्टी मेजर्स जो अगर आप अपने लाइफ में लेते हैं, ये हफ्ता वन वीक या टेन डेज़ जो आपको एक हमें प्रण लेना है कि हमें ये प्रिकॉशंस लेने हैं जिससे कि हमारे या हमारी फैमिली के बीच में ये वायरस स्प्रेड ना हो। और जो सबसे इम्पॉर्टेंट जो हमारे जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी हैं, उन्होंने जो जनता कर्फ्यू के लिए सपोर्ट किया है, तो मैं जनता कर्फ्यू को सपोर्ट करता हूँ। ये कर्फ्यू होगा और कर्फ्यू में हम सबका सपोर्ट होना चाहिए। कोई भी घर से बाहर ना निकले, कोई अपनी दुकान, जिम, रेस्टोरेंट ना खोले। बस इसी वीडियो के अंदर यही था और देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलता हूँ अगली वीडियो में। धन्यवाद।